Hello friends, welcome to my channel life of Sanjeevani. मैं स्मृति आपका स्वागत करती हूँ। चलिए आज हम बनाते हैं झटपट two step gulab jamun recipe, जो खाने में बहुत डिलीशियस है और देखने में भी। देखिए आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी लग रही है। इसे हम झटपट से प्रीमिक्स से बनाएंगे, जो कि बिना टूटे, बिना फटे और एकदम जूसी और स्पंजी रसगुल्ले बनेंगे। आप देखते रहिए इतने टेस्टी gulab jamun. इसके लिए मैंने टॉप्स का 200 ग्राम्स का पैकेट लिया है gulab jamun premix का। हमने इसको कट करके अपने एक बाउल में ले लिया है। ये बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बनते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। कई बार आ, शिकायत होती है कि हमारे gulab jamun फट जाते हैं, फूलते नहीं हैं, हार्ड हो जाते हैं। तो आज मैं आपसे ऐसे टिप और ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे आपके gulab jamun में ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और बिल्कुल सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेंगे। हमें हल्के हाथों से सभी ये जो हमने प्रीमिक्स निकाला है इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और देखिए मैंने ना इसमें जो नोट डाउन रहता है 100 टू 120 ml water से इसको गूँथना है। तो हमने इसको सेम 100 ml water लिया है, इसलिए मैंने दूध की बॉटल में लिया है ताकि ये पूरा 100 ml, मैंने नाप के 100 ml इसमें जो वाटर है, हल्का सा लुकवार्म है, लुकवार्म वाटर से हमने इसका आटा लगाना है। और हमने इसका आटा है ना बिल्कुल गूँथना नहीं है आटे की तरह, बिल्कुल चिपचिपा रखना है और बहुत ज़्यादा लूज़ रखना है। देख आप देख सकते हैं मैंने इसको बिल्कुल भी गूंदना नहीं है और ना ही हार्ड रखना है। बहुत ज़्यादा ये लचीला होगा, चिपचिपा जैसा बिल्कुल। देखिए इसमें हम पूरा पानी यूज़ कर लेंगे जितना भी हमने वाटर लिया है। आप दूध भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं आप, दूध या वाटर जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो आप वो ले सकते हैं, पर आटा बिल्कुल आपको ऐसे ही लगाना है जैसा मैं लगा रही हूँ। इससे आपकी जितनी भी प्रॉब्लम है वो सब सॉल्व हो जाएगी। देखिए हमने चिपचिपा आटा लगाना है, बिल्कुल चिपचिपा, आप देख सकते हैं। ये थोड़ा सा हाथों में चिपकेगा, थोड़ा सा स्टिकी लगेगा, बट don't worry, सब ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमने इसमें थोड़ा सा चिपचिपा आटा लगा कर को थोड़ा सा चिपचिपा करके इस तरह से गूँथ लिया है अच्छे से। आप देख सकते हैं अच्छे से हमने इसको नीट नहीं करना है, बस इसको चिपचिपा सा रखना है और इसको अच्छे से गूँथ के और इसे हम रेस्ट करने के लिए पाँच से सात मिनट के लिए रख देंगे। जब तक ये रेस्ट होता है तब तक हम अपनी चाशनी रेडी कर लेंगे। तो चाशनी के लिए मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है, उसमें मैंने दो कप लगभग आधी किलो चीनी है, ये 400 से 500 ग्राम चीनी लिया है मैंने, और ये दो कप बड़े कप भर के मैंने इसमें चीनी डाला है और डेढ़ कप मैंने पानी यूज़ किया है। और हमने इसे दो कप चीनी और डेढ़ कप इसी कप से मैंने पानी यूज़ किया है।
और इसे हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम तब तक पकाएँगे जब तक कि हमारी चाशनी में बॉयल ना आने लगे। हमने इसी में चाशनी में दो से चार इलायची कूट कर डाल ली है। हरी इलायची जो छोटी वाली होती है वो मैंने कूट के डाली है। इलायची का फ्लेवर gulab jamun में बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही यमी हो जाता है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। देखिए हमने कूट कर इलायची डाल ली है और थोड़े से हमने केसर के धागे डाल लेने। इसकी स्मेल है ना बहुत अच्छी होती है और इससे टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं चाहें तो कोई बात नहीं, स्किप भी कर सकते हैं। अब हमें इसे लगातार चलाते हुए बॉईल करना है। हमें एक तार दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, हमें चाशनी ऐसी चाहिए जो चिपचिपी हो। तो ये बॉईल हो रहा है, लगातार चलाते हुए हमने चाशनी को हाई फ्लेम पे बॉईल करना है। जब ये चाशनी उबलने लगे तो हमें फ्लेम को लो कर देना है। और मेरी चीनी यहाँ पर साफ़ थी तो इसलिए मैंने इसमें कुछ भी नहीं ऐड किया है। अगर आपकी चीनी गंदी है, आपको चीनी गंदा लग रहा है, तो आप इसमें two to three tablespoon milk add कर सकते हैं और जो झाग आएगी उसे आप छान लीजिए। देखिए हमारा ये जो आटा हमने पाँच से सात मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया था, अब ये बिल्कुल रेडी है। देखिए बिल्कुल भी अब चिपचिपा नहीं लग रहा। हमने थोड़ा सा अपने हाथों पे घी लगाना है और अच्छे से इसको गूँथ लेना है। ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं होना चाहिए, आटे से भी ये सॉफ्ट, जैसा हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं उससे भी इसे सॉफ्ट रखना है। इसे अच्छे से घी लेके और हमें गूँथ के और इसके छोटे छोटे से बॉल्स तैयार कर लेने हैं। दोनों हथेलियों के पे हमें अच्छे से घी लगाना है और जैसा आप जैसा साइज़ चाहे, बड़े चाहे बड़े, छोटे चाहे छोटे, आप जिस साइज़ में कंफर्टेबल हो उस साइज़ का आप इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाकर रेडी कर लीजिए। कोशिश कीजिए कि ये बॉल्स जो बनाएंगे आप वो बिल्कुल ही फटे हुए नहीं होने चाहिए, कहीं से भी कटे फटे नहीं होने चाहिए। देखिए मैं अगर आप एक हाथ से बना पेट किसी प्लेन प्लेट को आप पलट सकती हैं, उस पर भी एक हथेलियों से भी आप अपने छोटे छोटे रसगुल्ले के बॉल्स तैयार कर सकती हैं। अब मैं यहाँ पर सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लूँगी। दोनों हथेलियों के बीच में अच्छे से आटे को नीट करते हुए और हमें बॉल्स बना लेना है। देखिए जैसा आप देख रहे हैं, और मैं यहाँ पे सारे बॉल्स बना के तैयार कर लूँगी। बिल्कुल राउंड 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 घुमाना है, अपने आप बॉल्स तैयार हो जाएंगे। पर इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए, ये ध्यान रखिए। क्रैक्स तभी नहीं आएंगे जब आपका जो ये प्रीमिक्स का जो हमने आटा लगाया है ये चिपचिपा होगा। अगर ये आपने हार्ड गूँथ दिया तो हंड्रेड परसेंट क्रैक्स आएंगे और आपके gulab jamun फट जाएंगे। जब आप ऑयल में डालेंगे ये साइज़ इंक्रीज़ नहीं करेंगे। देखिए हमारी चाशनी उबल रही है।
हम अपनी चाशनी को चेक कर लेते हैं। इसे चेक करने का एक सबसे इजी तरीका है, हम इसे दोनों हथेलियों के फिंगर्स के बीच में लगाएँगे तो ये जैसी हमारी शहद होती है ना, वैसी चिपचिपी होगी। हमारी चाशनी डन है, हमने ऑयल गरम कर लिया है। हमने ऑयल को बिल्कुल मीडियम बिल्कुल लो कर लेना है। पहले हल्का सा बिल्कुल ज़्यादा गर्म नहीं करना, हमको मीडियम रखना है ऑयल को। अब हमने फ्लेम को लो कर लिया और अपने सारे बॉल्स इसके पैन में डाल देंगे। आप इसे घी में फ्राई करना चाहे घी में फ्राई कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है, आप जिसके लिए कंफर्टेबल हो आप ले सकते हैं। मैंने सारे बॉल्स इसमें डाल दिया है और इसको टच नहीं करेंगे, इसको सिर्फ हल्का हल्का सा आ, अपने पैन को ही स्टर करेंगे और ये अपने आप मूव होता रहेगा। इसे बिल्कुल लो फ्लेम कर दे, फ्लेम को बिल्कुल भी हाई ना करें, अदरवाइज़ आपके जो gulab jamun होंगे वो ऊपर से तो रेड हो जाएंगे बट अंदर से वो कच्चे रह जाएंगे और फिर जब आप चाशनी में डालेंगे तो अच्छे से फूलेंगे नहीं। देखिए gulab jamun अपने साइज़ में आ, को इंक्रीज़ कर रहे हैं धीरे धीरे और ये ऑयल में डालने के बाद ही लगभग साइज़ इनका डेढ़ गुना हो जाता है। अपना साइज़ ये इंक्रीज़ कर लेते हैं। हमने फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखा हुआ है और धीरे धीरे इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे धीरे धीरे हम खाली स्टर करेंगे। हमने अभी तक इसमें करची वर्ची कुछ नहीं लगाई है, अदरवाइज़ हमारे जो gulab jamun के बॉल्स हैं ये टूट सकते हैं। अब जब हमें लगे कि नीचे से हल्का सा सिक गए हैं, आप एक बार में ज़्यादा बॉल्स ना डालें, अदरवाइज़ टूटने का डर रहेगा। आप फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो आप थोड़े थोड़े बॉल्स डालें, एक बार में ज़्यादा बॉल्स ना डालें। हमारे बॉल्स बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। हम एक एक करके इसे आराम से अपने आ, किसी एक उसमें छन्नी में ले लेंगे, जिससे ऑयल जो है वो नीचे रिलीज़ हो जाएगा। जो सिक गए हैं उन बॉल्स को हम आराम से निकाल लेते हैं। और देखिए हमें इसे सीधे ही निकाल के गरम गरम ही, बिल्कुल गर्मा गर्म हमें इसको डालना है अपनी लुक वार्म चाशनी के अंदर। ये चाशनी अभी गर्म है, अभी ठंडी नहीं हुई। अगर आपकी चाशनी ठंडी हो गई है तो आप उसे अगेन गर्म कर लें। और हमें ये सारे बॉल्स जैसे जैसे फ्राई होते रहेंगे वैसे वैसे चाशनी के अंदर डालनी है। और देखिए हमारे सारे बॉल्स फ्राई हो चुके हैं, हमने इसे चाशनी के अंदर डिप कर दिया है। इसे देखिए साइज़ में लगभग डबल हो गए हैं। इसे हमें कम से कम चार से पाँच घंटे तक ऐसे ही चाशनी में सोक करके रखना है। और ढक्कन को बंद कर देंगे और चाशनी में इसे ओवरनाइट रख सकते हैं। कम से कम चार घंटे तो आपको इसे सोक रहना ही देना है। चार से पाँच घंटे बाद इसे आप सर्व कर सकती हैं। और मैंने भी इसे सर्व कर लेना है चार से पाँच घंटे बाद और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए हमने इसे सर्व कर लिया। ये कितने जूसी और स्पंजी बने हैं। इसे आप ड्राई फ्रूट से सजा सकती हैं। देखिए ये अंदर तक जूसी है। मैं इसे कट करके दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट है। देखिए आराम से इससे कट रहा है।
देख सकती हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। देख सकती हैं आप ये कितना स्पंजी बना है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching.